हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया के तीसरे ओडीआई मैच में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं किस खिलाड़ी को आज को लेके चलना है आपको और किस खिलाड़ी को ड्रॉप कर चलना है, कौन से खिलाड़ी आपको जीएल में अच्छा प्रॉफिट करा सकते हैं, क्या रहने वाला है एवरेज स्कोर, क्या रहने वाला है pitch report, क्या रहने वाला है वेदर रिपोर्ट, किस खिलाड़ी को आज आप अपनी टीम में लेके चल सकते हैं और किसे आप ड्रॉप कर चल सकते हैं, कौन से खिलाड़ी आपके लिए आज शतक लगा सकते हैं और कौन से खिलाड़ी आपके लिए आज के मैच में चार से पाँच विकेट निकाल सकते हैं, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाला है। साथ साथ हम आपको pitch report भी पूरा कवर करेंगे और साथ में हम आपको टीम भी बना कर देने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, आपको ज़्यादा टीम नहीं लगाना है। कितने लोग होते हैं क्या कि दस दस टीम लगा लेते हैं, बारह बारह पंद्रह पंद्रह टीम लगा लेते हैं दोस्तों, और होता है क्या कि माइनस में चले जाते हैं। दोस्तों आज हम बताने वाले हैं आपको दस टीम नहीं लगाना है, बस आप यहाँ पर वीडियो को देखना है, दो से तीन टीम लगाकर, मात्र दो से तीन टीम लगाकर आप जीएल में बहुत अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं और यकीन माने अच्छा प्रॉफिट करके आप यहाँ से जाने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है, वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है, आपको स्किप नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, आपको स्किप नहीं करना, अगर स्किप करते हैं तो मिस कर जाइएगा। पूरा वीडियो वॉच कीजिए और गारंटी आप यहाँ से अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं आज के प्रेडिक्शन से। ठीक है दोस्तों, चलिए बात करते हैं मैच का। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से पहला जो ओडीआई मैच हुआ, आप जानते हो ओडीआई मैच हुआ जिसमें से इंडिया विन किया। ठीक है, इंडिया विन किया आठ विकेट से, और वहीं पर दूसरा जो ओडीआई मैच हुआ वहाँ पे देखेंगे आप साउथ अफ्रीका ने आठ विकेट से हरा दिया इंडिया को। ठीक है, आठ विकेट से इंडिया को हरा दिया, मतलब यहाँ पे सीरीज जो है वो बराबर पर हो गया है, मतलब एक एक हो गया। अब जो लास्ट आखिरी मैच खेला जाएगा ये अब do and die वाला मैच है दोस्तों, जो जीतती है वो यहाँ पर सीरीज पर कब्जा कर लेगा। ये काफ़ी रोमांचक मैच होने वाला है। इंडिया गई है साउथ अफ्रीका, तो सोची कि हम यहाँ पे सीरीज जीत कर आए। अब तो यहाँ पे बराबर हो गया है और यहाँ पर साउथ अफ्रीका जीतती है तो सीरीज यहाँ पे जीत जाएगी, और इंडिया सोची कि अगर हम जीतेंगे तो फिर यहाँ पर सीरीज इंडिया जीत जाएगी, और यहाँ पर अभी एक एक से बराबरी पर है। तो ये मैच काफ़ी रोमांचक होने वाला है। और साथ साथ हम आपको बता दें जो आज के कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं, चार खिलाड़ी जो आपके लिए ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। पिछले मैच में मैंने आपको बताया था, अगर उस खिलाड़ी को आप लेके चले होंगे तो बहुत ही अच्छा फायदेमंद हुए होंगे। दोस्तों किसी भी तरह का अपडेट होगा तो वो आपको Telegram पे देंगे, आप हमें Telegram पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाइए, वहाँ पर pitch report, update, player stats, match related सारा इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर दिया जाता है Telegram पर। आप हमें Telegram पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाइए और हमारे साथ जुड़ जाइए, सभी जानकारी आपको वहाँ मिलेगा। और फाइनल टीम जो होगा वो भी आपको फाइनल टीम Telegram पे ही दिया जाएगा, और हमें Telegram पे जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और फिलहाल यहाँ पे हम आपको सारा जानकारी देने वाले हैं और टीम भी बनाने वाले हैं, किस हिसाब से सिचुएशन सिचुएशन के अनुसार आप टीम बनाएंगे तो बहुत बेहतर टीम आपका बनने वाला है। बात करते हैं कि मैच कहाँ पे खेला जाएगा, तो मैच जो खेला जाएगा बोलांड पार्क में खेला जाएगा। चलिए अब थोड़ा सा डाटा पर ध्यान देते हैं जिससे कि आपका टीम बहुत लाजवाब बनने वाला है। बात करते हैं कि मैच कब खेला जाएगा, इक्कीस तारीख को ये मैच खेला जाएगा। ठीक है दोस्तों, और बात करते हैं कितने बजे खेला जाएगा, साढ़े चार बजे शाम को ये मैच आपको देखने को मिल जाएगा। पहला मैच डेढ़ बजे खेला गया था, दूसरा मैच साढ़े चार बजे और तीसरा मैच भी आपको साढ़े चार बजे देखने को मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं किसी भी मैच को। देखिए अगर हम मैच टीम लगाते हैं तो दोस्तों आपको उससे ये जानना बहुत जरूरी होता है कि मैच कहाँ पे खेला जा रहा है। pitch report आपको जानना बहुत बेहद जरूरी होता है, जिसके हिसाब से अगर टीम बनाते हैं तो आपका टीम बहुत ही लाजवाब बनता है। तो ये जो मैच खेला जाएगा बोलांड पार्क में खेला जाएगा। बोलांड पार्क का जो स्टेडियम रहने वाला है वो कुछ इस तरह, कुछ इस तरह से स्टेडियम रहने वाला है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। स्टेडियम जो आपको इस तरह से देखने को मिल रहा होगा। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं वेदर का। तो यहाँ पे वेदर जो है दोस्तों क्लीन रहने वाला है, बारिश होने की संभावना यहाँ पर नहीं है, बारिश होने की संभावना नहीं है। यहाँ पर धूप खिले रहेंगे और पूरा मैच खेला जाएगा। मैच जो इस ग्राउंड पर पूरा मैच खेला जाएगा, पूरा पचास पचास आपको देखने को मिलेगा, बारिश होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे बात करते हैं इस ग्राउंड पर जो ओडीआई खेला गया है उसमें क्या स्टेट्स रहा है। ठीक है दोस्तों, किसके लिए काम किया है, बल्लेबाज के लिए या बॉलर के लिए, सभी जानकारी हम यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे बात करते हैं टोटल मैच जो खेला गया है इस पिच पर चौदह मैच खेले गए। ठीक है दोस्तों, टोटल जो इस मैच पर यहाँ पे इस ग्राउंड पर चौदह मैच खेले गए और बैटिंग फर्स्ट जो है वो आठ दफ़ा जीती हुई है और बैटिंग सेकेंड में पाँच मरतबा। मतलब यहाँ पे देखेंगे जो चेस करने के लिए आई है वो पाँच मरतबा, मतलब इनका जीतने का चांस नहीं है। खास करके यहाँ पे इस पिच का बात किया जाए तो सभी पिच में क्या होता है दोस्तों, जो चेस करने के लिए आती है उसका जीतने का चांस ज़्यादा रहता है, लेकिन ये पिच जो है कुछ उल्टा काम करता है। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे जो बैटिंग फर्स्ट जीतेगी उसका जीतने का चांस यहाँ पे बढ़ जाएगा, मतलब बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम की। चलिए बात करते हैं एवरेज स्कोर यहाँ पर कितना निकल के आता है। तो बात करते हैं मेरे एवरेज स्कोर का, तो फर्स्ट इनिंग में यहाँ पे देखेंगे दो सौ छियासठ आया है और हाईएस्ट स्कोर जो देखेंगे साउथ अफ्रीका बनाया तीन सौ तिरपन पर छः विकेट। और लोएस्ट स्कोर जो इस पिच पर श्रीलंका का दस, यहाँ पर दस विकेट गिर चुका है मात्र तैंतालीस रन पर, तो लोएस्ट यहाँ पर तैंतालीस है। ठीक है, फोर्टी थ्री, और यहाँ पर हाईएस्ट देखेंगे तो थ्री फाइव थ्री है। चलिए बात करते हैं दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न का। स्कोरिंग पैटर्न क्या रहने वाला है, तो यहाँ पे देखेंगे बात करते हैं दो सौ से कम जो बना हुआ मतलब दो, जीरो बार, जीरो दफ़ा इस पिच पर दो सौ से कम बना है, मतलब दो सौ से हमेशा पार गया है। स्कोरिंग अगर देखेंगे बिटवीन तो दो सौ से लेकर दो सौ उनचास के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा, सात दफ़ा बना हुआ है, और दो सौ पचास से लेकर दो सौ निन्यानवे के बीच में चार दफ़ा बना हुआ है, और एवरेज स्कोर तीन सौ वो आपको तीन बार दफ़ा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर ज़्यादा जो स्कोर रहने वाले हैं दोस्तों वो दो सौ से लेकर तीन सौ के बीच में और तीन सौ प्लस भी जा सकते हैं, तो इस तरह से कुछ रहने वाला है। चलिए आप बात करते हैं थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे पिच कैसा रहने वाला है। पिच जो दोस्तों हम आपको बता दें, ये जो पिच है स्पिनर के फेवर में ज़्यादा काम करने वाला है फास्टर के तुलना में, मतलब फास्टर विकेट निकालेंगे लेकिन पेसर को कुछ ज़्यादा ही यहाँ पर मदद मिलने वाला है। तो ग्राउंड आप देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह का देखा, देखने को मिल जाएंगे ग्राउंड, और जो पिच पिच इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए हम पिच के बारे में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हम यहाँ पे विकेट देख लेते हैं कैसे क्या मिला है। तो लास्ट फाइव ओडीआई का मैच देखेंगे तो अड़सठ विकेट गिरा हुआ है इस पिच पर, अड़सठ विकेट गिरे हुए हैं, और बाय पेसर जो है उसका तीस विकेट है और बाय स्पिनर का अड़तीस विकेट। तो इस पिच पर जो दोस्तों खास करके आपको स्पिनर पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, स्पिनर का ज़्यादा विकेट गिरा हुआ है तो आपको स्पिनर को लेकर चलेंगे। इस पर आपको काफ़ी स्पिनर को जो लेग स्पिन है, ऑफ स्पिन है, लेग ब्रेक है, सभी स्पिनर को यहाँ पर काम मिलने वाला है। और ख़ास करके कुलदीप यादव आज के मैच में बहुत खतरनाक साबित हो सकते हैं। दूसरी तरफ से केशव महाराज और तबरेज़ शम्सी, ये तीनों बॉलर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आज के मैच में, तो ये तीनों आपकी टीम में होने ही चाहिए दोस्तों, अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे। चलिए हेड टू हेड का बात करते हैं, तो हेड टू हेड में देखेंगे दोनों के जो मैच जो हुआ है वो देखेंगे हम लास्ट फाइव ईयर में तो सोलह मैच खेला गया ओडीआई में, और इसमें देखेंगे इंडिया जो है वो दस दफ़ा जीती हुई है और साउथ अफ्रीका जो है वो छः दफ़ा जीती हुई है, मतलब इंडिया यहाँ पर भारी पड़ने वाला है। ये तब जब मतलब बहुत सारे अच्छे प्लेयर रहते थे, अभी तो देख ही रहे हैं आप कि सभी युवा खिलाड़ी गए हैं, तो यहाँ पर मामला कुछ और भी हो सकता है, जैसे कि एक एक का सीरीज बराबर पर है। चलिए अब बात करते दोस्तों कि आपको टीम कैसे बनाना है और किस हिसाब से आपको परिस्थिति के अनुसार किस खिलाड़ी को लेकर चलना है। विकेट कीपर के तुल यहाँ पे सेक्शन में देखेंगे आपको तो यहाँ पर के एल राहुल नजर आने वाले हैं। टोटल पॉइंट अभी तक इक्यानवे दे चुके हैं और इससे पिछले मैच में देखेंगे तो डीटी लगा हुआ था इनका, जो कि पॉइंट इनका जो आया था वो आया था इकहत्तर पॉइंट। ठीक है दोस्तों, इकहत्तर पॉइंट पिछले मैच में भी यहाँ पे देखेंगे बीस पॉइंट मिला हुआ है और दोनों में डीटी लगा हुआ है। मतलब यहाँ पे देखेंगे लोकेश राहुल का तो बहुत खतरनाक खिलाड़ी है, पिछले मैच में अर्धशतक बनाए थे और उसके बाद आउट हो गए थे। ठीक है, लेकिन ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ये तीसरे राउंड पर या चौथे राउंड पर ही आपको देखने को मिल जाएंगे। पहले संजू सैमसन का आने का चांस था, लेकिन के एल राहुल आ जाते हैं पारी संभालने के लिए, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे। हेनरी क्लासन, ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, आज के मैच में काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं। स्पिनर को ये बहुत अच्छा खेलते हैं। ये पिच जो है आपको स्पिनर का है, लेकिन आपको स्पिनर को देखना पड़ेगा। हेनरी क्लासन जो है ये आप स्पिनर को बहुत अच्छा खेलते हैं, तो यहाँ पर स्कोर निकलने का चांस बना सकते हैं, तो इस खिलाड़ी को अपनी टीम में जरूर लेकर चलेंगे। संजू सैमसन, देखिए संजू सैमसन पर आप फिफ्टी फिफ्टी चांस ले सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी आप चांस ले सकते हैं। अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो आप संजू सैमसन की तरफ जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे हम बात करते हैं आज जो बॉलर आने वाले हैं वो आपको पहले फेज में मतलब पावर प्ले में ही स्पिनर बॉलर देखने को मिल जाएंगे, दूसरी तरफ से भी और यहाँ पर पहले तरफ से भी देखने को मिल जाएंगे। तो पहले इंडिया अगर पहले बैटिंग करती है तो आप संजू सैमसन को लेकर चल सकते हैं इस खिलाड़ी को, और साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तो आप ऐसे स्थिति में इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। चलिए बात करते हैं बैटर्स में, तो बैटर्स में देखेंगे are vendor Dussen जो है ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इसे अपनी टीम में लेकर चलेगा। पिछले मैच में मैंने आपको सजेस्ट किया था और यहाँ पर ये अच्छा खेले थे और अच्छा पॉइंट दिए थे। डेविड मिलर का देखेंगे तो आज अपनी टीम में इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। ऋतुराज को दूसरे दो, दो, दोनों मैच खेले हुए हैं उसमें कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आया है दोस्तों। पिछले मैच में चौका लगाया और फिर पहले बॉल पर दूसरे बॉल पर यहाँ पर कुछ बॉल खेले, उसके बाद आउट हो गए। ठीक है दोस्तों, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप किसी दूसरे टीम में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि खिलाड़ी अच्छे हैं, कभी भी पलटवार कर सकते हैं, आप इसे किसी दूसरे टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं। रिंकू सिंह पिछले मैच में देखें आपने जब देखा इंडिया यहाँ पर हारने की स्थिति में थी तो यहाँ पर अपने बॉलर सबको यहाँ पर देखेंगे बॉलर से भी बॉलिंग कराया गया था, मतलब बैट्समैन से भी, तो ये लोग भी विकेट, एक विकेट निकालते हैं रिंकू सिंह और थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको स्कोर भी रन से किए थे, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। हेनरी क्लासन पिछले मैच में आपको बोला था इस खिलाड़ी को लेकर चलिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इनका मात्र 44 परसेंट सिलेक्शन था और जब अच्छा परफॉर्मेंस किए तो अभी 56 आ गया हो गया, इससे ज़्यादा बढ़ भी सकता है, तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। अड़सठ पॉइंट अभी तक दे चुके हैं, खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए टी वर्मा को अपने टीम में ड्रॉप करके चल सकते हैं और टी डी जॉर्जी एक 19 रन का नाबाद पारी खेलकर अपनी टीम को आठ विकेट से जीत दिलाई। ठीक है दोस्तों, हमने आपको सभी मैच में आपको बोला था ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका डोमेस्टिक जो है वो बहुत अच्छा गुजरा है और यहाँ पे दावेदार पेश करते हुए आए हैं साउथ अफ्रीका में ओडीआई में और कि क्या लाजवाब दोनों मैच में खेले, पिछले मैच में भी अच्छा खेले थे और इस मैच में तो शतक लगा दिए दोस्तों। एक सौ उन्नीस रन नाबाद पारी खेली। हमने आपको बताया था कि इसे आप कैप्टन तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं पंटर पर। पिछले मैच में मात्र इनका बाईस परसेंट सिलेक्शन था दोस्तों और देखेंगे कितना लाजवाब पारी खेले। तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में लेकर चलेंगे। साई सुदर्शन के भी हमने आपको बोला था कि ये पंटर साबित साबित होंगे, इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा। अब इनका परसेंट सिलेक्शन हाईएस्ट हो गया, लेकिन इसमें भी हम बात करने वाले हैं किस खिलाड़ी को आप पंटर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये दोनों खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे। यहाँ पे देखेंगे ऑलराउंडर में, तो हम आपको एक ही सजेस्ट करेंगे ऑलराउंडर में। आज जो सजेस्ट करने वाले हैं एडम मार्करम को, इसे अपने टीम में लेकर चलेंगे या फिर अक्षर पटेल, दोनों में से किसी एक को लेकर चलना है आपको, दोनों को नहीं लेकर चलना है। दोनों स्पिनर है, लेकिन किसी दूसरे टीम में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फास्टर बॉलर को आप यहाँ पर थोड़ा सा कम करेंगे तो आप दोनों टीम को लेकर चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बैलेंस आपको बना के चलना पड़ेगा। इंडिया अगर पहले बैटिंग करती है तो अपने टीम में अक्षर पटेल को लेकर चलेंगे, यहाँ पे एडम मार्करम आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, मतलब यहाँ पे रोटेट कर लीजिएगा, किसी एक के साथ जा सकते हैं। इसे आपको डब्ल्यू मॉडल को आपको ड्रॉप करके चल सकते हैं, इनका कुछ खास परफॉर्मेंस आज के मैच में नहीं होने वाला है। चलिए बात करते हैं बॉलर में, कुलदीप यादव। दोस्तों इनका मात्र 54% है, हालांकि पहले मैच में यहाँ पे एक विकेट मिला था, उसके बाद विकेट नहीं मिला है। हाँ, विकेट टेकर खिलाड़ी है, लेकिन विकेट इनको नहीं मिला है पिछले मैच में। आज के मैच में स्पिनर यहाँ पे देखिए तीन से चार विकेट निकाल सकते हैं कुलदीप यादव। दोस्तों ये याद रखिएगा, कुलदीप यादव तीन से चार विकेट निकाल सकते हैं या पंजा भी खोल सकते हैं। खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आज के मैच में, स्पिनर का पीछे विकेट निकाल सकते हैं, तो इसे अपने टीम में जरूर रखिएगा। केशव महाराज भी बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा। आज के मैच में तो आपको इसे लेकर चलना ही है, इसे आपको ड्रॉप नहीं करना है। एक खिलाड़ी आपके साथ जा सकते हैं, वो हम आपको बता दें किस खिलाड़ी को आपको लेकर चलना है। तो यहाँ पर अगर देखिए तबरेज़ शम्सी अगर खेलते हैं आज के मैच में, हो सकता है कि इनका खेलने का चांस 90% चांस है कि आज इनको चांस दिया जाएगा खेलने का, तो आप इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलेंगे। और यहीं पर देखेंगे तो एल विलियम्स को या फिर बी हेनरी को यहाँ पर ड्रॉप किया जा सकता है, तो किसी एक को ड्रॉप यहाँ पे होगा तो तबरेज़ शम्सी आएंगे, आप इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे। बहुत ही मोस्ट खिलाड़ी होंगे तबरेज़ शम्सी, इसे अपने टीम में लेके ही चलिएगा, इसे ड्रॉप नहीं करना है। स्पिनर को ज़्यादा लेके चलना है, फास्टर को कम लेके चलना है। चलिए अब बात करते हैं कि और किसे अपने टीम में लेके चल सकते हैं, तो एन बर्गर या फिर आप जा सकते हैं कुलदीप, यहाँ पे कुलदीप यादव को तो अपने टीम में लेके चलना ही है, अर्शदीप सिंह के। तो बैट्समैन अगर कम कर देंगे एक खिलाड़ी तो यहाँ पर आप बॉलर को लेकर चल सकते हैं, हालांकि फास्टर बॉलर को भी रखना पड़ेगा जो कि डेथ ओवर में काम आने वाले हैं, तो डेथ ओवर वाले खिलाड़ी जो काम आने वाले उसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। और देखिए हम आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पर ऑलराउंडर में देखेंगे एडम मार्करम जो है इनका ये पिछले मैच में तीन से चार ओवर किए थे, लेकिन आज के मैच में देखेंगे तो ये आज के मैच में कम से कम आठ से नौ ओवर कर सकते हैं या पूरा टोटल दस ओवर भी किया जा सकता है इनसे। ये खिलाड़ी आज के लिए ज़्यादा काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। और इनका जो केशव महाराज ये तो दस ओवर आपको करेंगे ही, डेथ ओवर में आएंगे और पूरा ओवर करेंगे। विकेट भी पिछले मैच में दो विकेट निकाले हुए थे जो कि अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, ठीक है। और तबरेज़ शम्सी खेलते हैं तो इनका भी दस ओवर फिक्स हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखेंगे केशव महाराज का भी दस ओवर फिक्स हो जाएगा, दस दस बीस ओवर तो ये लोग डेथ ओवर में ही निकालेंगे और विकेट भी चटकाएंगे, तो ये इस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा।
चलो तो अब बात करते हैं कि आज के आपकी टीम में कौन से खिलाड़ी पंटर के तौर पे साफ काम आ सकते हैं, वो हम आपको बता दें किसे अपने टीम में लेके चलना है और किसे आपको उसे लेकर के ही चलना है, उसे आपको ड्रॉप नहीं करना है, ठीक है दोस्तों, वो हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपके टीम, आपके पास जो है कुछ खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होंगे जिसे आपको अपनी टीम में लेके ही चलना पड़ेगा। चलिए हम देख लेते हैं जिसे आपको अपनी टीम में लेके चलना है। तो यहाँ पर पांच खिलाड़ी को हमने पंटर तौर पर इस्तेमाल किया है। यहाँ पर देखेंगे टी वर्मा भी आप इसे पंटर तौर पर किसी दूसरे टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप बैट्समैन एक कम करेंगे तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं, ठीक है। ऑलराउंडर देखेंगे तो अक्षर पटेल है, कुलदीप यादव, तबरेज शम्सी और यहाँ पर मुकेश कुमार, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इसमें से तीन खिलाड़ी को आपको लेकर चलना है। अगर तबरेज शम्सी अगर आते हैं तो आप इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा, इनका 90% चांस है। यहाँ पर देखेंगे कि ये खेल सकते हैं आज के मैच में, तो अगर ये खेलते हैं तो इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ये खिलाड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ये खिलाड़ी तो आपकी टीम में होने ही चाहिए। और यहीं पर देखेंगे तो आप चाहे तो इसे कैप्टन तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं कुलदीप यादव। देखिए पिछले मैच में कुलदीप यादव अच्छा नहीं चल रहे थे, लेकिन आज के मैच में अच्छा चल सकते हैं, तो अपने टीम पर जरूर फोकस कीजिएगा, ये खिलाड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। और यहाँ पे मुकेश कुमार को एक विकेट नहीं निकाला, लेकिन आज के मैच में दो विकेट निकाल सकते हैं ये खिलाड़ी। टी वर्मा आपकी टीम में होने चाहिए, किसी दूसरे टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे पंटर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको तीन खिलाड़ी तो पंटर के तौर पर इस्तेमाल करना ही है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको टीम किस तरह से बनाना है और किस स्थिति में आपको किसे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं टीम वन का। तो टीम वन में देखेंगे हमने यहाँ पे टीम वन बना के रखा है सिचुएशन, सिचुएशन के अनुसार। तो बात करते हैं विकेट कीपर के सेक्शन में देखेंगे आप के एल राहुल है, बैटर्स में आर हेनरिक है, मतलब रिजा हेनरिक, are vendor है, और यहाँ पे टोनी डी जॉर्जी, टीनी जॉ, टोनी डी जॉर्जी है मेरी टीम में, ऋतुराज गायकवाड़ है, एस सुदर्शन है। यहाँ पे हम चाहे तो इनको ड्रॉप करके चल सकते हैं दोस्तों। और ऑलराउंडर में एडम मार्करम मेरे टीम में होने वाले, केशव महाराज, आवेश खान को हम यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं, एक को लेकर चलेंगे। और यहाँ पर हम कुलदीप यादव को इन करने वाले हैं ये टीम में, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ पर कुछ को खिलाड़ी को रोटेट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप रोटेट नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल रोटेट कर सकते हैं कुछ खिलाड़ी को। ये फाइनल टीम भी नहीं है, फाइनल टीम तो आपको Telegram पर दिया जाएगा, तो हमें Telegram पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, यहाँ पर हम कुछ रोटेट कर सकते हैं। बस हम आपको बता दें कि ये सब खिलाड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ से कैप्टन में भी रोटेट कर सकते हैं। के एल राहुल आपके लिए वाइस कैप्टन बहुत तगड़ा होने वाले हैं, इसे अपने टीम में लेके चलिएगा। यहाँ पे कुछ कुलदीप यादव इंक्लूड होगा तो उसे अपने टीम में जरूर लेके चल सकते हैं। ये सब खिलाड़ी आपके लिए मोस्ट होने, होने वाले हैं, ठीक है। तो ये खिलाड़ी पर आपको फोकस रखना पड़ेगा। चलिए दूसरे टीम का बात करते हैं। तो दूसरे टीम में देखेंगे हमने यहाँ पे जो दूसरा टीम बना के रखा हुआ है, इसमें देखेंगे यहाँ पर विकेट कीपर में लोकेश राहुल है, हेनरी क्लासन से है, रिंकू सिंह है, टीडी जॉर्जी है, एस सुदर्शन है, ऋतुराज गायकवाड़ है, एडम मार्करम है, यहाँ पर देखेंगे मुकेश कुमार है, अर्शदीप सिंह है, एन बर्गर है। यहाँ पे दोस्तों हम इनको हटा देंगे ऋतुराज गायकवाड़ को और यहाँ पे कुलदीप यादव को लाएंगे और तबरेज शम्सी को लाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम चाहे तो एक खिलाड़ी को हम ड्रॉप कर चल सकते हैं, हेनरी क्लासन को ड्रॉप कर चल सकते हैं, यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं। किसी एक को हम फास्टर बॉलर को यहाँ पे लेकर चलने वाले हैं और स्पिनर को यहाँ पर घुसाने वाले हैं दोस्तों। तो स्पिनर काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, आप स्पिनर पर आपका फोकस होना चाहिए, स्पिनर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे आज के मैच में। यहाँ पर आप चाहे तो रोटेट कर सकते हैं कैप्टन को, आप जा सकते हैं are vendor के साथ भी जा सकते हैं या फिर आप के एल राहुल के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर कुलदीप यादव रखेंगे, उसको आप अपनी टीम में लेकर चलेंगे। दोस्तों ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको Telegram पे दिया जाएगा, हमें Telegram पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाइए, मैं फॉलो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।